डिसोल्यूशन तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा स्कोरिंग हो सकता है and that is the reason मैं एक्साइटेड हूं काफी, ताकि मैं तुम्हें ऐसी कुछ चीजें बताऊं जो तुमने कभी डिसोल्यूशन में उस थिंकिंग के साथ पढ़ी नहीं होंगी। लाइक मैं तुम्हें वो आइडिया देने आया हूं कि अभी तक अगर तुमने डिसोल्यूशन नहीं भी पढ़ रखा, बिलीव मी, ये जो डिसोल्यूशन के कुछ वीडियोस हैं इनसे तुम्हें एक एक क्वेश्चन डिसोल्यूशन का बनने लगेगा। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो आखिर मैं डिसोल्यूशन तुम्हें कैसे पढ़ाऊं कि even if you are studying for the very first time तुम्हें डिसोल्यूशन समझ में आ जाए। देखो यार, डिसोल्यूशन का कोर एजेंडा क्या है? डिसोल्यूशन का मतलब है आज से पार्टनरशिप खत्म, और पार्टनरशिप तब तक खत्म नहीं हो सकती जब तक अपनी सारी लायबिलिटीज पे ऑफ ना कर दें। सो वेरी फर्स्ट थिंग, यहां जितनी भी आउटसाइडर्स लायबिलिटीज हैं you need to pay off. Outsider liabilities में क्रेडिटर्स भी आते हैं, बिल्स पेबल भी आते हैं, और यहां पे जो ए और बी है इनको हम इंसानों में आदमी मान के चलते हैं। तो मिसेज ए और मिसेज बी, चाहे वो इनकी वाइफ हो या कोई और रिलेशन हो, मेरे को नहीं पता ये मिसेस किस कॉन्टेक्स्ट में दिया रहता है, लेकिन कंफ्यूज करने के लिए दे सकते हैं। ये ए और बी है। अगर इनका लोन होता तो loan by A loan by B देते। अगर मिसेज ए मिसेज बी कहा है, ऑटोमेटिकली ये आउटसाइडर्स हैं, ये मान लेना, तो ये भी आउटसाइडर लायबिलिटी है। जैसे ये देखो ना, लोन बाय बी दे दिया, and that is the reason, this is the beauty of the question, मैंने इसलिए लिया हुआ है। अब ये जो लोन बाय बी है ये यही वाला बी है, लेकिन अगर लोन बाय मिसेस बी है तो ये आउटसाइडर हो गई। पार्टनर की फैमिली से कोई भी होगा, they will be called as outsiders only. तो जितने क्रेडिटर्स आउटसाइडर हैं, जितने बिल्स पेबल आउटसाइडर हैं, उतने loan by Mrs A, loan by Mrs B भी आउटसाइडर्स है। ठीक है, क्लियर है? तो मैं इसको ये हटा देता हूं, इसकी जरूरत नहीं है अभी लोन बाय बी, because ये इंटरनल पार्टनर है। जनरल रिजर्व तुम जानते हो पार्टनर्स के बीच में बढ़ता है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन पार्टनर्स के बीच में बढ़ता है, और ए और बी को पैसा देना इंटरनल लायबिलिटी है। And I am exclusively talking about dissolution तब तक खत्म नहीं हो सकता या पूरा प्रोसेस तब तक खत्म नहीं हो सकता जब तक सारी आउटसाइडर्स लायबिलिटी पे आउट ना कर दो। एंड मैंने हाईलाइट कर दिया आउटसाइडर लायबिलिटी इसमें चार है। ये इंटरनल है, जनरल रिजर्व तो रिजर्व होता है, ये भी रिजर्व ही है, और ए और बी की कैपिटल इंटरनल थिंग है। फिर आ जाते हैं एसेट्स पे। एसेट्स डिसोल्यूशन में वो सारे उतारे जाते हैं जिनको बेच के आप इनकैश कर सको, जिनकी पॉसिबिलिटी है कि वो इनकैश हो सके। डिसोल्यूशन में वो सारे एसेट्स उतरते हैं। Let's see कि कौन कौन से उतर सकते हैं। स्टॉक इन ट्रेड कैश करा सकते हो, इन्वेस्टमेंट्स कैश करा सकते हो, डेटर्स कैश करा सकते हो, क्योंकि इसके साथ प्रोविजन जुड़ा हुआ आता है, तो ये भी उतरता है। जो रियलाइजेशन अकाउंट बनाओगे, रियलाइजेशन का मतलब ही क्या है? जैसे बोलते हैं ना, मेरे को यार फाइनली रियलाइजेशन हो रहा है कि मैं कुछ गलत कर रहा था। रियलाइजेशन is the feeling जो तुम बोलते हो ना, एहसास होना। यहां पे रियलाइजेशन का मतलब होता है सारे एसेट्स को इनकैश कराना, सारी लायबिलिटीज को पे ऑफ करना, ये इसका मतलब होता है। तो यहां पर अगर डेटर्स को लेके चल रहे हो तो प्रोविजन को भी उतारना पड़ेगा। ऑल्दो प्रोविजन is a liability, तो वो क्रेडिट साइड उतरेगी, बिकॉज सारी लायबिलिटीज का नेचर क्रेडिट होता है और सारे एसेट्स का नेचर डेबिट होता है। तो जब रियलाइजेशन अकाउंट बनाओगे सारी लायबिलिटीज क्रेडिट उतर जाएंगी, सारे एसेट्स डेबिट उतर जाएंगे। प्लांट एंड मशीन यस बेच सकते हो, बिल्डिंग यस बेच सकते हो, गुडविल को भी उतारना पड़ेगा क्योंकि कई बार क्या होता है ये बिजनेस की जो गुडविल होती है इसको भी टेक ओवर किया जाता है, तो ये भी आएगा, ये याद रखना, चाहे तो स्टार बना लो, गुडविल को भी लिया जाता है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट नहीं आएगा, कैश इन हैंड नहीं आएगा, कैश एट बैंक नहीं आएगा, because they are already in cash, इनको और कितना कैश में कन्वर्ट कराओगे, है कि नहीं है। और प्रॉफिट एंड लॉस बिकॉज ये लॉस होता है इस साइड लिखा हुआ, ये भी नहीं आएगा। तो पहली चीज सीखी कि वो सारी आउटसाइडर लायबिलिटीज तुम्हें लिखना जरूरी है जिनको तुम्हें पे ऑफ करना जरूरी है, वरना तुम पार्टनरशिप को क्लोज नहीं कर सकते। उसके बाद सारे उन एसेट्स को लिखना जरूरी है जिनको तुम्हारे पास एनकैश कराने की पॉसिबिलिटीज हैं। अब मैं एक बहुत ब्यूटीफुल चीज बताने वाला हूं और मैं चाहता हूं कि तुम्हारा ध्यान उतना ही रहे, यू नो फीलिंग तुम्हारी मेरी सेम रहे, तुम मेरे से वो कनेक्ट फील कर सको। ये लोन बाय बी जो है ये आउटसाइडर लायबिलिटी बन सकता है। अगर क्वेश्चन ये बोल दे एडजस्टमेंट में कि बी को भी हमने पे आउट किया है पैसा, मतलब पे आउट तो बाद में करना ही पड़ेगा, लेकिन एडजस्टमेंट में देने का मतलब है कि हमने उसे आउटसाइडर मानते हुए तुरंत पेमेंट किया है, लाइक प्रायोरिटी देते हुए तुरंत पे किया है। अगर एडजस्टमेंट में लोन बाय बी आ गया कि loan by B has been paid off, तो हमें उसे भी आउटसाइडर लायबिलिटी मान के रियलाइजेशन में लेना पड़ेगा, अदरवाइज नहीं आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। आएगा कब? जब एडजस्टमेंट में इसके बारे में कोई दिया होगा कुछ। तो चलो पहले एडजस्टमेंट में देख लेते हैं कि लोन बाय बी के बारे में कुछ दिया है कि नहीं। ये सब तो छोड़ो, लोन, uh, अंडरटुक टू पे में नहीं, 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 लोन बाय बी कहीं दिख रहा है क्या? चेक करो मेरे को, क्योंकि नहीं दिख रहा है, मेरे को नहीं दिख रहा है, तुम्हें दिख रहा है तो तुम बताओ। नहीं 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 नहीं, बच गए, बच गए। नहीं, यहां पे कुछ दिया है, यहां दिया है, दिया भाइयों मिल गया। There was an old typewriter in the firm which has been written off completely from the books. It is now estimated realized 300. It was taken by B. नहीं नहीं, उससे लोन थोड़ा ना सेट ऑफ हुआ है, वो तो बी लेकर चला गया है, कोई दिक्कत नहीं है। बी के लोन के बारे में कुछ नहीं दिया ना, मतलब बी का लोन जब अभी मैं तुम्हें रियलाइजेशन दिखाऊंगा, मैं गारंटी देता हूं तुम्हें बी का लोन वहां पे देखने को नहीं मिलेगा, बिकॉज भले ही बी ने लोन दिया हो बट वो सेकंड नंबर पे आता है। सबसे पहले आउटसाइडर लायबिलिटीज को पे करो, फिर ये जो पार्टनर्स ने लोन दे के रखे हैं उसको पे करो, फिर पार्टनर्स कैपिटल का पे करो। डिसोल्यूशन में ये प्रोसीजर होता है, तुम समझ रहे हो। वो जो एसेट्स को इनकैश कराओगे उसके पैसे का क्या यूज करोगे, ये ऐसे यूज करोगे, पहले आउटसाइडर लायबिलिटीज को पे करो, फिर पार्टनर्स के लोन को पे आउट करो, फिर पार्टनर्स के कैपिटल को पे आउट करो। Let's, let's start making realisation, अपने आप चीजें समझ में आने लगेंगी, ठीक है, टेंशन नहीं लेने का। देखो भाई, यहां पे तुम जो भी लिखा देख रहे हो रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर, ये देख रहे हो, ये एसेट्स में लिखा हुआ stock in trade balance sheet से एज इट इज उतार के लेके आए हैं, इन्वेस्टमेंट बैलेंस शीट से एज इट इज उतार के लेके आए हैं, डेटर्स एज इट इज, और डेटर का प्रोविजन कहां गया, कहां गया, कहां गया, ये रहा। देखो डेटर का प्रोविजन ये उतार के लेके आए हैं। मैंने बोला था ना लायबिलिटी मानते हैं तो क्रेडिट साइड उतारते हैं, सारे एसेट्स को अपन ने डेबिट साइड उतारा है। देखो बिल्डिंग को भी उतारा है, प्लांट एंड मशीन को भी उतारा है, गुडविल को भी उतारा है। तुम देख रहे हो ना कैश इन हैंड है, ना कैश एट बैंक है, और ना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है। जो तीन चीजें एग्जैक्टली मैंने बोला था नहीं उतरेंगी, उसके अलावा देखो सारी चीजें उतार ली है। दिख रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं? आगे आते हैं। अगर तुम क्रेडिट साइड देखो तो मैंने जो बोला था जो आउटसाइडर लायबिलिटी है वो सारी उतरेंगी। Creditor outsider liability, bills payable outsider liability. मैं कहा था ना दोनों बहनजियां आउटसाइडर हो जाएंगी, कहा था कि नहीं कहा था? कितने चालाक है पार्टनर, बाहर से बैंक से लोन लेके नहीं आए, बोला मैं बीवियों से लोन लूंगा। मिसेस का मतलब ही क्या है, बीवियां तो ही ना। अब देख लो तुम ऐसे ऐसे धांधली करते हैं, ये बीवियों से लोन लेके आ गया, बीवियों को आउटसाइडर बना दिया, वो तो आउटसाइडर होंगी। अब हाँ, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व हर बार आएगा क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट्स को सपोर्ट करता है। पहली चीज ये समझाना जरूरी थी मुझे। खैर मैं इसको रेड से हाईलाइट करूंगा कि इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व को मैंने क्यों लिया है। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व इसलिए आया है because it's directly supporting investment. आप पूछोगे भैया सपोर्टिंग का मतलब आप बताएंगे, थोड़ा सा एक्सप्लेन तो करो। मान लेते हैं इन्वेस्टमेंट्स को हम नहीं बेच पाए, मान लेते हैं हमने कोशिश की कि इन्वेस्टमेंट्स को बेचना है, still we fail to sell the investments in the market. भाई इनको बेचना पड़ेगा ना, पड़े पड़े तो सड़ जाएंगे, पार्टनरशिप तो बंद हो रही है, तो इन्वेस्टमेंट्स को बेचना जरूरी है। In case we fail to sell the investments, at least we have investment fluctuation reserve to support it. Loss को कम करने के लिए investment fluctuation reserve at least हमारे पास है, इसलिए इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व हर बार आएगा जितनी बार आप इन्वेस्टमेंट्स यहां पे उतारोगे। इन्वेस्टमेंट बढ़ के बिके, कम होके बिके, कोई फर्क नहीं पड़ता। If investments are being written, investment fluctuation reserve भी उसके साथ लिखा जाएगा, and that too with full value जो भी बैलेंस शीट में दी होगी। देख लो क्वेश्चन में दिखा दे रहा, बैलेंस शीट में हजार रुपए दिया होगा, चेक कर लो। देख लो मैं कॉम्प्लिकेटेड कर ही नहीं रहा चीजें, ये लिखा हुआ है तुम्हारे सामने एक हजार रुपए, मैंने एज इट इज उतार लिया इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन को, ठीक है। मतलब भाई बहुत ईजी है रियलाइजेशन बनाना, तुम्हारे पास स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, रणनीति होनी चाहिए। लायबिलिटी सारी आउटसाइडर वाली उतार लो, और एसेट्स जितने भी हैं कौन से उतारोगे जिनको तुम कैश में कन्वर्ट करा सकते हो। Cash in hand cash at bank नहीं आएगा, और कोई भी लॉस दिया हो वो नहीं आता, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस दिया हो वो सब नहीं आता, बाकी सब उतरेगा इंक्लूडिंग गुडविल उतरेगा, ठीक है। ये चीज बस ध्यान रख लेना। तो चलो नेक्स्ट भाई का ज्ञान ले लो तुम, मतलब ताकि तुम्हें मजा आ जाए। लायबिलिटीज के बारे में कछु भी दिया हो, मतलब मान लो क्रेडिटर्स के बारे में दिया है, बिल्स पेबल के बारे में दिया है, लोन बाय मिसेस ए के बारे में दिया है, लेकिन लोन बाय मिसेस बी के बारे में कुछ नहीं दिया, तो भी तुम्हें उसको पे आउट करना पड़ेगा। इट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल कि तुम डिसोल्यूशन के अंदर पार्टनरशिप फर्म को क्लोज करके बैठ जाओ, समझ रहे हो, पार्टनरशिप फर्म को क्लोज करके बैठ जाओ बिना कोई लायबिलिटी को पे ऑफ किए। अगर ऐसा होता है कि एक भी लायबिलिटी पे ऑफ नहीं होती है, समझ रहे हो मेरी बात को, एक भी लायबिलिटी पे ऑफ नहीं होती है और तुम पार्टनरशिप फर्म को क्लोज करके बैठ जाओ, ऐसा नहीं हो सकता। That means it is mandatory कि सारी लायबिलिटीज को पे ऑफ किया जाए। हाँ, किसको पे ऑफ नहीं किया जाता? इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व कभी पे ऑफ नहीं होगा, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट कभी पे ऑफ नहीं होगा, ये पे ऑफ नहीं होते, लेकिन ये पे ऑफ होगा, ये पे ऑफ होगा, ये पे ऑफ होगा, ये पे ऑफ होगा। जो अपन एक्चुअल लायबिलिटीज उतारते हैं, आउटसाइडर लायबिलिटीज, वो सारी पे आउट होती हैं, भले ही वो एडिशनल इंफॉर्मेशन में दी हो चाहे नहीं दी हो। दी होंगी तो जैसा दिया है वैसे पे आउट कर देंगे, नहीं दिया होगा तो आपको जो वैल्यू दी है उसी से यहां पे पे आउट करना पड़ेगा। अब एक और चीज, जो भी आप लायबिलिटीज को पे करोगे वो यहां पे टू बैंक करके आएगा, अगर पार्टनर वार्टनर लेके जाता है तो पार्टनर के कैपिटल से एडजस्ट होगा, और जो भी एसेट को आप बेच के पैसा निकालते हो वो यहां पे बाय बैंक करके आएगा, अगर पार्टनर लेके आता है तो पार्टनर्स कैपिटल चला जाएगा, लेके चला जाता है एसेट तो। सो लेट्स स्टार्ट डूइंग कि आखिर क्या-क्या दिया हुआ है। पहले वाले से करें, A undertook to pay Mrs A loan. A ने बोला कि मैं ए का लोन दूंगा, किसका, मिसेस ए का, and took stock in trade 4000। ए के दो चीजें, ए एक लायबिलिटी पे आउट कर रहा है, ए स्टॉक भी लेके जा रहा है, यानी यहां पे हमें ए की कैपिटल का यूज करना पड़ेगा क्योंकि ए बोल रहा है। तो देखो टू एज कैपिटल करके ये 5000 आ रहा है, ये 5000 क्या शो कर रहा है कि ए मिसेस ए का लोन पे करेगा, मतलब जो भी हमारा था लायबिलिटी वो सेट ऑफ हो गई ए के कैपिटल के खाते से क्योंकि ए ने बोल दिया। साथ में क्योंकि ए स्टॉक लेके भी जा रहा है, कहीं ना कहीं लिखा होगा ये रहा, क्योंकि ए स्टॉक लेके जा रहा है तो वो भी उसके कैपिटल से एडजस्ट होगा 4000 रुपए का। क्लियर है पहली चीज, कोई दिक्कत तो नहीं? आगे बढ़ रहा हूं। आगे उन्होंने बोला, क्या बोला, B took half the investments at 10% discount, कोई दिक्कत नहीं। चलो इन्वेस्टमेंट का आधा गिनो, आधा आधा खेला है ना तुमने, आधा इन्वेस्टमेंट कितना हुआ 5000, 5000 का 10% डिस्काउंट बताओ कितना होता है, 500 रुपए। 5000 में से 500 गया डिस्काउंट, कितना बचा, 4500 बचा कि नहीं बचा? तो वो 4500 का इन्वेस्टमेंट कौन लेकर गया, बी लेके गया। तो ये देख लो वो बी के खाते से एडजस्ट हो गया, 20 कैपिटल 4500। ना तुमने देखा ना मैंने देखा, अब तुमने चीटिंग की हो तो मेरे को नहीं पता, लेकिन तुमने और मैंने मिलके निकाल लिया कि ऐसी एंट्री होगी इसकी। चलो भाई कोई दिक्कत नहीं, नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट क्या बोला, डेटर रियलाइज्ड 19,000, डेटर का पैसा मिला 19,000। अब तुम्हारे अंदर क्या है, घबराहट चालू हो जाती, घबराहट एकदम से कि भैया डेटर तो 20,000 के थे, डेटर का सिर्फ 19,000 मिला। रियलाइज्ड मतलब बाय बैंक आएगा, ठीक है, जिसका भी रियलाइज होता है वो मतलब पैसा मिल गया। तुम बोलोगे 19,000 है भैया, बाकी 1,000 का क्या हुआ, तुम्हें क्या लेना देना, क्या लेना देना, तुमने मोबाइल फोन खरीदा था, मैं तुमसे पूछता हूं you purchased a mobile phone worth rupees twenty thousand, तुमने ओ एल एक्स पे बेचा पंद्रह हजार का, मैं तुमसे पूछता हूं पांच हजार का क्या हुआ बताओ, तुम्हारे पास कोई जवाब नहीं होगा। क्या हुआ, नुकसान ही हो गया होगा। तो ऐसे ही यहां पे भी ऑटोमेटिकली नुकसान हो रहा है, क्योंकि डेबिट पे बीस हजार है, क्रेडिट पे उन्नीस हजार है, ऑटोमेटिकली डेबिट पे एक हजार ज्यादा है, तो वो एक तरह से नुकसान की तरह ही एडजस्ट हो रहा है। लेट इट बी ना, तुम क्यों इतना सोचते हो, बेच दो ओएलएक्स पे पंद्रह हजार का जितने का बिक रहा है। फालतू में मत सोचो कि तुमने बीस हजार का लिया था, क्योंकि सोचोगे तो सोचते ही रह जाओगे। तो यहां पे बीस था, लेट इट बी। अगर आपने उन्नीस का बेचा है, लेट इट बी। आप यहां पे बाय बैंक करके, मैंने तो खैर बाय बैंक के अंदर जो जो बेचा है वो सब लिख दिया है, बट आप समझ जाओ यहां पे उन्नीस हजार अपन ने लिख दिया। खैर ये पूरा क्वेश्चन मैंने गुडविल के कारण लिया था, अभी बताऊंगा क्यों। फिर बोला गया creditors and bills payable were due after one month. Creditors और बिल्स पेबल एक महीने बाद ड्यू थे और उनको हमने इमीडिएटली पे कर दिया छह प्रतिशत पर एनम के डिस्काउंट पे। समझ रहे हो तुम, हमें एक महीने बाद पे करना था, हमने एक महीने पहले पे कर दिया क्रेडिटर्स को, हमें वो डिस्काउंट मिलेगा तब जाके क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल पे दोनों पे डिस्काउंट मिलेगा। लेट्स सी क्रेडिटर्स कितने के थे, तीस हजार, बिल्स पेबल आठ हजार। चलो करके देखते हैं। अपन क्या करेंगे, अपन लेंगे क्रेडिटर्स लिखेंगे यहाँ पे, और क्रेडिटर्स का अपन दिखाएंगे तीस हजार रुपए, और तीस हजार का अपन सिक्स परसेंट निकालेंगे, छह प्रतिशत ही बोला ना पर एनम, इंटू निकालेंगे, एक महीने का अपन को डिस्काउंट मिलेगा थर्टी थाउजेंड पे, तो अपन का क्या हो जाएगा, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, दो शून्य से दो शून्य गया, डेढ़ सौ रुपया का डिस्काउंट भाई, तीस हजार में से डेढ़ सौ रुपये के डिस्काउंट पे अपन ने पेमेंट किया। चेक करें क्या अपन ने सही किया है कि नहीं। डेढ़ सौ का डिस्काउंट मतलब ट्वेंटी नाइन एट फिफ्टी, हाँ ट्वेंटी नाइन एट फिफ्टी अपन ने क्रेडिटर्स को पे किया। चेक करते हैं क्या लिखा है इन्होंने, क्रेडिटर्स लिखा है क्या, हाँ ये देखो ना यार, ट्वेंटी नाइन एट फिफ्टी का डिस्काउंट अपन ने डिस्काउंट के बाद माइनस कर दिया, डेढ़ सौ रुपए का अपन को डिस्काउंट मिल गया। बिल्स पेबल भी निकाल लेते हैं, क्या दिक्कत है, है क्या नहीं है। अपनी कैलकुलेशन सुपर स्ट्रॉन्ग। पहले देख तो ले बिल्स पेबल है कितने के, बिल्स पेबल कितने के चेक करें, बिल्स पेबल है अपने आठ हजार के, ठीक है, मतलब मैं सही देख रहा था। बिल्स पेबल का भी क्या है, एक महीने बाद ड्यू थे, छह प्रतिशत पर एनम के हिसाब से इनका डिस्काउंट है, ठीक है। तो बिल्स पेबल लिखा अपन ने आठ हजार, वही छह प्रतिशत का तो छह बाय सौ इंटू एक महीने का डिस्काउंट मिल गया वन बाय ट्वेल्व, तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, दो जीरो से जो दो जीरो गया, आ, टू फोर जाए चालीस रुपया का। चेक करें चालीस रुपए का ही है कि नहीं है, देखते हैं। बिल्स पेबल आठ हजार माइनस चालीस, सेवन नाइन सिक्स जीरो का बिल्स पेबल का ही पेमेंट कर दिया, क्योंकि यहां पे लिखा हुआ है, अगर आप पढ़े तो कहां गया जरा चेक करो, यहां पे लिखा हुआ है उन्होंने क्या बोला है, creditors at discount, creditors and bills payable were due after one month but were paid immediately, क्योंकि पेड लिखा हुआ है बेटा, इसलिए अपन ने यहां पर टू बैंक करके क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल दिखा दिया है, बात खत्म।
समझ में आ गया क्यों दिखाया? चलो आगे बढ़ते हैं। देख रहे हो तुम कितने होशियारी से अपन ने एक, अपन ने दो, अपन ने तीन, अपन ने चार कर लिए, बस तीन बचे अपने पास। प्लांट रियलाइज्ड पच्चीस हजार, बिल्डिंग चालीस हजार, गुडविल छह हजार और रिमेनिंग इन्वेस्टमेंट चार हजार पांच सौ। सबका पैसा मिला, अपन ने इकट्ठा उठाया। ये देखो, इसलिए मैंने गुडविल का क्वेश्चन कराया। मैंने बोला ना मैं एक्सक्लूसिवली गुडविल के लिए लिया था क्योंकि गुडविल बिकती है। पार्टनरशिप में इन्होंने गुडविल को बेचते हुए दिखाया है। ये देखो गुडविल 6000 में बिकी है, तो प्लांट, बिल्डिंग, गुडविल और रिमेनिंग इन्वेस्टमेंट 4500 में बिके। मेरे को लेना, मैं यहां पे देखूंगा ही नहीं इनकी वैल्यू क्या थी। क्यों? क्योंकि कोई लेना ही देना नहीं है। It will increase your confusion. जो एसेट साइड पे लिखा है लेट it be, वो बैलेंस शीट से उतारा है, उसको उतारने के बाद आंख बंद कर लो, तुम्हें इससे कोई लेना देना नहीं है। तुम्हें यह देखना है कि वो कितने में बिके और उनको एज it is लिख दो उठा के जो एडजस्टमेंट में वैल्यूज लिखी हुई हैं। They have no relation with this, इससे कोई लेना देना नहीं है। तो मैंने उठाया, मैंने लिख दिया, सबको बेचा है तो सबके पैसे मिल गए अपन को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अपने पास टाइम नहीं है। उसके बाद बोला वही एक ओल्ड टाइपराइटर था फर्म में जो रिटर्न ऑफ हो चुका था अब बुक्स में, और वो 300 का है, और हमारे बी भाई बिल्कुल उनकी नजर पड़ गई बी की, तो बी ले जाने को तैयार है। तो ठीक है, हमने बी के कैपिटल से दिखा दिया कि भैया बी तुम लेके जाओगे तो तुम्हारे कैपिटल से चार्ज करेंगे। ये रहा बी कैपिटल 300। काय की टेंशन है? अगर कोई पार्टनर एसेट लेके जाता है तो फ्री फोकट में नहीं लेके जा सकता, उसके कैपिटल से एडजस्ट होगा। और अगर कोई पार्टनर कोई लायबिलिटी पे करता है तो वो ऐसी फ्री फोकट में नहीं करेगा, उसको बदले में उसका पैसा भी मिलेगा। अभी आगे जब मैं पार्टनर्स कैपिटल करवाऊंगा तो ए को ये पैसा उसका रीइंबर्स होगा जो ए ने भर दिया था, क्योंकि ए की लायबिलिटी नहीं थी भरना, वो तो ए ने बोला कि ठीक है मैं अभी अवेलेबल हूं, एक काम करता हूं मैं अपनी जेब से भर देता हूं, तो ये पैसा ए को रीइंबर्स होगा और ये लोग जो एसेट लेके जा रहे हैं ये उनकी जेब से निकाला जाएगा कैपिटल अकाउंट में। देखना तुम अभी, अभी अपन आगे कर लेते हैं। हाँ भाई, और टाइपराइटर हो गया, रियलाइजेशन के हजार रुपए के एक्सपेंस थे, ठीक है कोई दिक्कत नहीं। ये देखो हजार रुपए के एक्सपेंस दिखा दिया अपन ने। तो फिर मेरे को समझ में आया, देखो जरा तुम लोग यहाँ पे क्रेडिटर्स का क्वेश्चन था, दे दिया अपन ने, बिल्स पेबल दे दिया, मिसेज ए का लोन अपन ने ए से भरवा लिया, मिसेस बी के बारे में कोई डिस्कशन नहीं था, कोई भी डिस्कशन नहीं था। तो क्या बी का लोन नहीं देंगे? हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर बी का लोन नहीं दोगे तो ये बुक्स क्लोज नहीं हो सकती। डिसोल्यूशन कहता है you have to pay all the liabilities no matter what. तो ये आखिरी लायबिलिटी जो पे करना है, बाकी investment fluctuation, provision for doubtful debt, these are provisions and reserves, ये कभी पे नहीं किए जाते। पे क्या करना जरूरी है, ये जो बी का लोन है मिसेस बी का, तो अपन क्या करेंगे, देखो मिसेस बी का दस हजार एज it is लिख के अपन ने लोन पे किया, ये बैंक के अपने पूरे खर्चे हो गए 48,810, बस अब अपन को कुछ नहीं करना, यहाँ के ये सारे आइटम्स पूरे प्लस करने हैं, उनमें से ये अपन ने जब माइनस कर दिए तो अपना जो प्रॉफिट आ गया वो आ गया 31,490, और ये ए और बी के बीच में ओल्ड पार्टनर्स के ओल्ड रेशियो में बढ़ गया, इक्वली बटा है। लेट्स चेक, क्योंकि क्वेश्चन में कोई रेशियो नहीं दिया था इसलिए हमने उनके बीच में इक्वली बांट दिया। मेरे ख्याल से यहां तक तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। लोन अकाउंट बनाने को आएगा नहीं, लोन अकाउंट में मैंने कुछ नहीं किया है। ये जो लोन बाय बी दिया हुआ था आ, ये वाला लोन, क्योंकि सेकंड नंबर पे वही होता है। मैंने बताया था ना, पार्टनर्स कैपिटल से पहले क्या किया जाता है, लोन, लोन का पेमेंट किया जाता है जो पार्टनर ने लोन दे रखा है। सबसे पहले आउटसाइडर को पे करो, फिर जो पार्टनर्स ने लोन दे के रखे हैं उसको पे करो। तो सेकंड नंबर पे वही किया है मैंने यहाँ पे, और इसलिए मैंने ये क्वेश्चन उठाया because it includes everything, कुछ छोड़ा नहीं है इसके अंदर। तो लोन का अकाउंट बनाया अपन ने, for us loan is a liability, इसलिए ओपनिंग बैलेंस क्रेडिट साइड आया 5000 का। आपने भी देखा था वो लायबिलिटी साइड पे दिया हुआ था। एंड जब आप इसको पे आउट करोगे तो टू बैंक अकाउंट करके आपने 5000 पे आउट कर दिया, बी का लोन अकाउंट क्लोज हो गया। अब जब बी का लोन अकाउंट क्लोज हुआ, then you are ready to make partners capital account. तब आप पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बना सकते हो। क्या किया अपन ने, बैलेंस बीडी करके लिखा, रियलाइजेशन पे जो प्रॉफिट हुआ, बैलेंस बीडी है इनकी कैपिटल है, ठीक है। फिर रियलाइजेशन का जो प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट तो नहीं है यार, ये रियलाइजेशन का प्रॉफिट नहीं है, रियलाइजेशन का प्रॉफिट ये है, ये रहा 15745, 15745। अब तुम पूछोगे ये रियलाइजेशन 5000 क्या है ए के खाते में, वो जो ए ने अपनी वाइफ का लोन पे किया था, मैंने कहा था ना अगर मैंने रियलाइजेशन में ए कैपिटल यूज किया है डेबिट साइड, कहां गया ये देखो रियलाइजेशन में debit side, this is realisation account, debit side पे अगर मैंने ए कैपिटल यूज किया है तो ए कैपिटल में रियलाइजेशन क्रेडिट साइड आएगा, उल्टा चलता है बिल्कुल। तो यहां पे मैंने क्या किया, रियलाइजेशन नाम से ए के खाते में 5000 डाल दिए कि ए जी, ए जी आपने क्या किया था, आपने वाइफ का लोन पे किया था, आपको उसके बदले में रीइंबर्समेंट मिल जाएगा। और ए और बी एसेट भी लेके गए थे, ए स्टॉक लेके गया था, बी जो है वो टाइपराइटर लेके गया था। तो देखो रियलाइजेशन, ये वाला रियलाइजेशन देखो जरा कहां गया, कहां गया, ये रहा, कौन सा था मेरे ख्याल से 300 वाला था ना ये रियलाइजेशन बी का, ये रहा, ये रहा 300 रुपए का। और ए और बी के बीच में ये भी कुछ है 4000, 4500 का, चेक करने तो क्या क्या है, ये लोग क्या क्या लेके गए थे। बी, हाँ अच्छा हाँ ये भी तो लेके गया था ना, बी भी तो लेके गया था इन्वेस्टमेंट, तो बी इन्वेस्टमेंट 4500 का लेके गया था और बी टाइपराइटर 300 का लेके गया था, और ये दोनों का अपन ने एडजस्ट किया है बी के खाते से। ये रहा 4000 और अपन ने ये 4500 और 300 रुपए, ये 4500 बी जो इन्वेस्टमेंट लेके गया था, 300 जो टाइपराइटर लेके गया था, और एक ही खाते से 4000 जो ए स्टॉक लेके गया था, ये सब एडजस्ट हो गया यहाँ पे, अपन ने सारी चीजें एडजस्ट कर दी है। अब फाइनली जो बैलेंस शीट में एसेट साइड पे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दे रखा था, because that is a loss for the business, कहां गया मैं दिखा देता हूं। ये देखो, ये 3500 का, because this is a loss for the business, ये लॉस जो है ये पार्टनर्स कैपिटल के डेबिट साइड पे एडजस्ट करना मैंडेटरी हो जाएगा। And that is the reason तुम देखो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट करके मैंने डेबिट साइड पे वो 3500 को इक्वली बांट दिया है, because ratio नहीं गिवन है तो दोनों के बीच में इक्वली बटेगा, ये equally profit and loss account बांट दिया है। फिर यहां पे गेन मैंने बांट दिया है, हाँ एक जनरल रिजर्व था जो बटा नहीं था, तो भैया ये जनरल रिजर्व भी अपन ने बांट दिया है, ये 5000 5000 करके अपन ने बांट दिया है। कुछ और बचा है चेक कर ले जरा बैलेंस शीट में, क्योंकि इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व वगैरह तो अपन ने वहां उतार लिया था, कहां पे रियलाइजेशन में उतार लिया था, तो मेरे ख्याल से कुछ और तो नहीं बचा, नहीं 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 सिर्फ वही था मेरे ख्याल से, उसके अलावा कुछ भी नहीं था।
आ, यहाँ पे अपन ने इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व उतार लिया था, जनरल रिजर्व था, ठीक है, ये भी उतार लिया अपन ने, मतलब अपन को कुछ और नहीं उतारना है। तो अब अपन को क्या करना पड़ेगा, ये देखो, ये बैलेंस रियलाइजेशन का अकाउंट का जो बी का लोन, उसने ए का लोन भरा था, मिसेस ए का, गेन, जनरल रिजर्व, बाकी यहाँ की चीजें। तो ये फाइनली जो याद करो तुम्हारा बैलेंस कैरी डाउन करके आता है, याद है ना, अपन रिटायरमेंट में बैलेंस कैरी डाउन करते थे, जो पार्टनर्स का बैलेंस आता था। डिसोल्यूशन में there is no balance because future ही नहीं है, बंद, बिजनेस बंद। तो क्या होगा, अपन पार्टनर्स को टू बैंक करके उनका पेमेंट कर देंगे, फाइनल सेटलमेंट कर देंगे, उनके खाते में जो भी बैलेंसिंग फिगर आ रहे होंगे क्रेडिट माइनस डेबिट करके वो उनके टू बैंक से एडजस्ट होंगे, ना कि टू बैलेंस कैरी डाउन करके। वाई टू बैंक? बिकॉज बस यहां पे बिजनेस खत्म है, उनको पैसा देके टाटा बाय बाय करना है। तो बस चलो खत्म करते हैं बैंक अकाउंट बना के, और तुम्हें भी मैं टाटा बाय बाय खिलवाता हूं, है ना। बहुत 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 डिटेल में मैंने तुम्हें बता दिया, इसके बाद जाके प्रैक्टिस जरूर करना ताकि तुम्हें भी आइडिया लगे। अब तुम्हें पता होगा बैलेंस शीट के अंदर बैंक का भी बैलेंस था, कैश का भी बैलेंस था। तो मैंने क्या किया, बैंक अकाउंट बनाया, बैंक का बैलेंस उतारा और कैश को बैंक के अंदर मैं कैश नाम से उतार सकता हूं, तो मैंने कैश उतार लिया, ठीक है। जो भी एसेट्स का पैसा है वो मिला होगा, डेबिट हुआ होगा, प्लस हुआ होगा, इसलिए मैंने उसको क्या किया, टू साइड पे उतारा। भैया एसेट्स को बेच के पैसा आया होगा ना, और बैंक अकाउंट में जो भी पैसा आता है वो डेबिट साइड आता है, ये तो 11 से पढ़ते हुए आए हैं, तो जो भी एसेट से पैसा मिला मैंने डेबिट साइड लिख दिया। और फिर जो लायबिलिटीज को पे आउट किया था रियलाइजेशन के अंदर, वो पूरा का पूरा मैंने क्रेडिट साइड पे लिख दिया, because that is the payment I need to make. मैंने बी के लोन को पे किया, मैंने लोन अकाउंट बना के दिखाया था, वो मैंने यहाँ पे क्रेडिट साइड लिखा। मैंने ए और बी को भी फाइनल पेमेंट किया था, वो भी मैंने क्रेडिट साइड लिखा, जो उनके कैपिटल अकाउंट अपन ने बनाए थे। फाइनल बैलेंस अपन ने काय में उतारा था, टू बैंक करके उतारा था। एंड दैट इज हाउ अगर बैंक अकाउंट यहां पे टैली हो जाएगा ऑटोमेटिकली सब लिखने के बाद, your answer is absolutely right. तो मेरे भाइयों बस ऐसे ही कुछ बताना था, तो मैं अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कर देना। तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।